नमस्कार, मैं Dr. Vipin Bansal, vastu consultant. हमेशा की तरह मैं आपके लिए आज फिर एक नए विषय पर चर्चा करना चाहूँगा। आपका अपना शोरूम है या दुकान है और वेस्ट फेसिंग है और आप अपनी दुकान में, अपने शोरूम में किसी भी चीज़ का काम करते हैं, चाहे आपका अपना ज्वेलरी का काम है या आपका अपना गारमेंट्स का काम है या आपका अपना हौजरी का काम है या आपका अपना कॉस्मेटिक का काम है, आप अपने शोरूम में, आप अपनी दुकान में चाहे जो भी काम कर रहे हैं और आपका काम अच्छा नहीं चल रहा, आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं, आपके यहाँ काम अच्छा होने के बावजूद भी फाइनेंस के प्रति हमेशा ही टाइट रहते हैं या आपका पैसा बेवजह खर्च होता रहता है। ऐसा क्यों होता है, आपने सोचा है? मार्केट में एक ही तरह की बहुत सारी दुकानें होती है और हर दुकान पर काम होता है। कुछ दुकानें ऐसी होती है जो बहुत बढ़िया चलती है, कुछ दुकानें ऐसी होती है जो अपने ज़रूरत के खर्चे पूरे कर लेती है और कुछ दुकानें ऐसी होती है जिनके खर्चे निकलने बड़े मुश्किल होते हैं, उन्हें हमेशा ही माल डालने के लिए पैसे की ज़रूरत पड़ती है। आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं तो आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुनें, समझें और विचार करें। मेरी वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखें। आपकी दुकान, आपका अपना शोरूम वेस्ट फेसिंग है तो सबसे पहले तो यह देखें कि आपके अपने जो बाहर का एरिया, जो सड़क है, जो रोड है, वो ऊबड़ खाबड़ है, ऊंची नीची है, अप एंड डाउन है, तो उसे आपने स्मूथ कराना है। ऐसा करने से आपकी वर्किंग अच्छी हो जाएगी। आपने अपने यहाँ फ्रंट के भाग में रेड कलर के स्टेप बनाए हुए हैं तो भी आपकी वर्किंग अच्छी नहीं हो सकती। ऐसे ही आपने अपने शटर के ऊपर रेड कलर का पेंट किया हुआ है तो भी आपकी वर्किंग अच्छी नहीं हो सकती। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपने स्टेप्स का कलर चेंज करें, शटर का कलर चेंज करें। आपने फुटमेट रेड कलर का डाला हुआ है तो आप फुटमेट को भी ज़रूर चेंज करें। इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, आपने अपने फ्रंट के भाग में south वेस्ट कॉर्नर में या north वेस्ट कॉर्नर में पानी का नल लगाया हुआ है और उस नल से पानी टपकता रहता है, फ्रंट का भाग हमेशा ही आपका गीला रहता है। तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके यहाँ पैसे बेवजह खर्च होते रहते हैं।
काम अच्छा होने के बावजूद भी आपका पैसा बेवजह खर्च हो जाता है। इसी के साथ आप नोटिस कीजिए, आपके यहाँ छत के ऊपर पानी की टंकी रखी हुई है और उससे पानी ओवरफ्लो होकर आपके फ्रंट के भाग में यानी रोड के ऊपर पानी आ जाता है। आपकी टंकी ओवरफ्लो होती है या पड़ोसी की टंकी ओवरफ्लो होकर आपकी दुकान के, आपके शोरूम के सामने पानी आता है, तो उसके कारण भी आपको पैसे की दिक्कत हमेशा बनी रहेगी। आपने अपने शोरूम में बैक साइड में यानी east में मेजनाइन डाली हुई है और उसमें आपने स्टोरेज की हुई है, तो भी आपके यहाँ काम अच्छा होने के बावजूद, प्रॉफिट अच्छा होने के बावजूद भी आपके यहाँ पैसे की दिक्कत बनी रहती है। क्यों दिक्कत बनी रहती है? क्योंकि east के भाग में जब भी स्टोरेज आ जाती है तो वहाँ पर पैसे के प्रति हमेशा ही टाइटनेस बनी रहती है। आपका अपना शोरूम रोड के लेवल से नीचा है तो भी आपके यहाँ पैसे से संबंधित दिक्कत बनी रहेगी। आपका शोरूम पहली बात तो अच्छा नहीं चलेगा, अच्छा चल रहा है तो कहीं ना कहीं आपका पैसा गलत जगह खर्च हो जाता है, गलत जगह इन्वेस्टमेंट होकर वो पैसा आपका मर जाता है या वो पैसा आपका डूब जाता है। यदि आपके साथ ऐसा हो रहा है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि अपने यहाँ अपने शोरूम का vastu सही करें। मेरे को vastu विजिट करते हुए 24 साल हो चुके हैं और जो मेरा अपना 24 सालों का अनुभव है, हर रोज़ साइट विजिट पर जाना होता है। वहाँ पर जब साइट विजिट पर जाते हैं तो वहाँ पर कुछ ना कुछ नया देखने को, नया सीखने को ज़रूर मिलता है और जो व्यक्ति कुछ सीखना चाहता है तो उसको ज़रूर कुछ ना कुछ मिल ही जाता है। आप जैसे दुकानदार भाई बहुत सारे अपने संपर्क में भी आते हैं, उनकी साइट विजिट भी करते हैं, जैसे उनके यहाँ चेंजेस कराते हैं उनको अच्छे रिजल्ट भी मिल जाते हैं। आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं तो मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझें और विचार करें। आपको लगता है कि bansal जी द्वारा दी गई जानकारी सही है तो आप अपने यहाँ पर बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। आप अपनी किसी भी साइट के प्रति हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपने किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप हमें अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव लिखा है। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या फैक्ट्री बनाने जा रहे हैं या दुकान या शोरूम बनाने जा रहे हैं तो आप हमारी इस पुस्तक को मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपकी बिल्डिंग को vastu दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप मेरी अपनी और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर 325 प्लस वीडियो अपलोड की हुई है। आप मेरी वो वीडियो भी देखकर अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं।
आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। आप सभी अपना कीमती समय निकाल कर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।